How to fix OnePlus 8T home gesture not working problem. नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Techie Raj YouTube channel पर। तो दोस्तों आज के इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कैसे आप जो है अपने वन प्लस के डिवाइस में home gesture not working problem solve कैसे कर सकते हैं। तो दोस्तों अगर आपके होम जेस्टर काम नहीं कर रहा है तो इसके रिलेटेड दोस्तों मैं आपको कुछ सॉल्यूशंस बताने वाला हूँ इस वीडियो के अंदर पे। तो आप वीडियो को अंत तक देखें, जो भी सॉल्यूशंस होगा उसको फॉलो करें, आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, मेक श्योर कि आप चैनल को सब्सक्राइब करें और bell icon को क्लिक करें। अगर आप ऑनलाइन पैसा कमाना चाहते हैं तो दोस्तों वीडियो डिस्क्रिप्शन पर आपको लिंक मिल जाएगा। किसी भी प्रॉब्लम के रिगार्डिंग पर आप हमें Twitter पे फॉलो करके मैसेज कर सकते हैं। चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों ये जो होम जेस्टर है, मैं आपको सबसे पहले तो बता देता हूँ कि ये है क्या। तो अगर आपको पता नहीं है तो होम जेस्टर वो सेटिंग है जिसके मदद से आप होम बटन से शॉर्टकट यूज़ कर सकते हैं। अगर आप गूगल असिस्टेंट ओपन करना चाहते हैं, होम बटन को लॉन्ग प्रेस कीजिए, आ जाएगा। ठीक है, होम बटन को डबल टैप कीजिए, आपका यहाँ पे कोई भी सेटिंग्स आप ओपन कर सकते हैं। तो इस तरीके का कुछ जेस्टर रहते हैं आपके होम स्क्रीन पे, ठीक है, आपके होम बटन पे। तो सेटिंग कैसे करना है वो भी मैं आपको इस वीडियो पे बताऊंगा, ठीक है, वो मैं आपको लास्ट में बताऊंगा, पहले सॉल्यूशन करते हैं। सबसे पहले क्या करना है, मोबाइल को रिस्टार्ट करके देखना है। रिस्टार्ट करने के बाद दोस्तों अगर प्रॉब्लम सॉल्व होते हैं तो ठीक है। तो दोस्तों रिस्टार्ट करने के बाद आपको चेक करना है कि प्रॉब्लम सॉल्व हुआ है या नहीं हुआ है। अगर सॉल्व हो जाता है तो अच्छी बात है, अगर नहीं हो रहा है तो दोस्तों आपको क्या करना है, आपको मोबाइल सेफ मोड पे रिबूट करना है। उसके लिए पावर बटन को प्रेस एंड होल्ड करके रखिए। पावर ऑफ के बटन जो दिखाई दे रहा है स्क्रीन पे उसमें दो सेकंड क्लिक करके रखना है और ओके कर देना है। जैसे ही ओके करेगा आपका पावर बटन, ठीक है, तो यहाँ पे ओके करते ही आपका क्या होगा, मोबाइल सेफ मोड पे रिबूट हो जाएगा। जैसे ही सेफ मोड पे रिबूट होगा आपका प्रॉब्लम भी सॉल्व हो जाएगा। अगर प्रॉब्लम सॉल्व हो जाते हैं तो अच्छी बात है, अगर सॉल्व नहीं होते हैं तो दोस्तों आपको जाना है नेक्स्ट सॉल्यूशन पे। उसके लिए आपको सेटिंग ओपन करना होगा और यहाँ पे दोस्तों आपको स्क्रॉल डाउन करना है, सिस्टम पर क्लिक करना है और सिस्टम अपडेट कर देना है। जैसे ही आपका सिस्टम अपडेट होगा आपका प्रॉब्लम उसी के साथ फिक्स हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके से आप अपने प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। सॉफ्टवेयर अपडेट करते ही सॉल्व हो जाएगा। अभी दोस्तों यहाँ पे सेटिंग कैसे करना है, उसके लिए आपको जाना है button and gesture, quick gesture, okay. यहाँ पे आप जाइए navigation bar and gesture, ठीक है। उसके बाद नेविगेशन बार कस्टमाइजेशन पे क्लिक कीजिए और ये है आपका होम बटन सेटिंग, तो इसमें क्लिक कीजिए। लॉन्ग प्रेस एक्शन पे आपको क्या सेलेक्ट करना है, मैंने असिस्टेंट सेट कर रखा है, आप स्क्रीन ऑफ का भी कर सकते हैं, वॉइस सर्च, ओपन शेल्फ, ठीक है। उसके बाद डबल टैप एक्शन, उसमें भी सेम सेटिंग आपको मिलेगा, जो भी सेटिंग सेट करना है सेलेक्ट कर लीजिएगा, ठीक है। उसके बाद आपका होम बटन जेस्टर सेटिंग काम कर जाएगा। तो इस तरीके से आप अपने home gesture not working problem solve कर सकते हैं। उम्मीद करते हैं आपको वीडियो पसंद आया होगा। Thanks for watching.